पर दोरे मॉन मैं तो सोच रहा था कि थोड़े देर पढ़ाई कर लो क्या सच कह रहा हूँ तो मैं हैरान होने की ज़रूरत ही है आइडिया मैं शिजुका की घर चला जाता हूँ यहां तो बहुत जादा शोर हो रहा है हमारे पड़ोसी नया स्टीडियो लेकर आए है और सुबा से वो नॉन स्टाप चल रहा है बहुत शोर हो रहा है शिजुका भी हमारी तरह ही शोर से परिशान है हाँ पर हम जा का रहे है किसी ऐसी जगह जहाँ पर थोड़ी शान्ती हो मैं हूँ जियान मैं हूँ बड़ा ताकतवर मेरा गला है बहुत सुरीला मेरी आवाद यहाँ पर भी बहुत शोर है हाँ, अब हमें कहां जाना चाहिए आपको परिशान करने के लिए माफी चाहते हैं हम अफ़ार इकठा कर रहे हैं कितना शोर है इस शहर में तो हर तरफ शोर ही शोर है बादर बहुत ही शान्त और सुन्दर होते हैं मुझे बता है, मेरे पास इक बहुत अच्छा आइडिया है तुम क्या करने की सोच रहे हो नोबिता वहाँ देखो बादलों के उपर, हाँ, वहाँ ठीक रहेगा अच्छा डोरेमॉन ये बताओ कि क्या तुम्हारे पास एक क्लाउड पिक्सिंग गास नहीं है हाँ, वो बिल्कुल है क्लाउड पिक्सिंग गैस ये तो बड़ा मज़िदार है क्या आप ये पूरी तरह दयार है ये तो बहुत अच्छा है वाँ ये बादल तो आगे बढ़ी नहीं रहा क्लाउड फिक्सिंग गैस ने इस बादल को ज़्यादा भारी बना दिया है इसलिए वो हवा से आगे नहीं बढ़ेगा ये देखो नापिता ओ शुदुका कितना अच्छा लग रहा है बताओ, मेरा मिस्टर क्लाउड कैसा है चलो उस पहाड़ी पर चड़ते है कितना सुन्दर है हाँ, बहुत सुन्दर है कितना अच्छा लग रहा है ये तो सुर्प जैसा है ये कॉटन कैंडी लग रही है चलो, अब हम मिलकर मस्ते करते हैं ये कितना अच्छा एसास है कितनी शांती है कितना अच्छा लग रहा है हाँ ये स्वर्प जैसा है आइडिया, क्यों न हम मिलकर इसे एक असली स्वर्प में बदा दे क्या कहा, असली स्वर्प में बदलेंगे क्या तुम्हें ये असली स्वर्प नहीं लगता नोबिता हाँ, पर थोड़ा खाली है हम थोड़ा क्रेटेव हो कि इसे और अच्छा बना सकते हैं मैं चाहता हूँ कि यहां पर इस सुन्दा साथ अलाब हो, मैं सिमट क्या प्लोटिंग वाटर गैस पहाड़ी के उपर एक महल हो तो बहुत अच्छा होगा आटोमाटिक कंस्ट्रक्शन मशीन यह मशीन कोई भी चीज बहुत आसानी से बना सकती है लो अभी देख लो इसके लिए पहाड़ी की उपर वाली जगड़ ठीक है मैं अभी घर जाके आई फिर मिलेंगे अरे हाँ, मैं भी कुछ काम भूल गया था, मैं चला यह दोनों मिलकर आखे करने क्या वाले है मज़ेदार जिन्दगी के लिए खाना ज़रूरी है हमारे पास धेरो स्नाक्स होने चाहिए भूक लगेगी, तब यही तो खाएंगे अगर हम स्वर्ग में भी भूके रहेंगे तो फिर जीने का मज़ा कैसे आएगा नोबिता यह कॉस्ट्यूम आने बिछले साल ड्रामा में पहनी थी तुम बहुत सुन्दा लग रही हो क्या सच कह रहे हो नोबिता हाँ, अब चलते है वाँ, यह स्वर्ग भी कितनी अच्छे जगा है वाँ, वो देखो हमारा महल वाँ, कितनी अच्छा है अब हम मूट में आ गए वाँ, यहाँ पर कितना अराम है यह बोल किस्ते, फैकी तुम पानी से नीचे की तरफ देख सकते हो देखू तो जियान और सुनियो हमारा बादल नीचे सरग गया है अरे, वो बॉल कहां चली गई अरे, वो देखो, वो तो नोबिता है यह लो अपनी गंदी बॉल, क्याच करो तुम्हारी इतनी हिम्मत, नोबिता तुम वहाँ पर बादलों में क्या कर रहे हो नोबिता तुम ज्यादा मत बनो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा अरे, फ्रिज खाली है यह जरूर नोबिता का काम होगा हलो अंटी अ, आई नोबिता ने बादल के उपर से हम पर बॉल फेगी उसने हमें खाली मैदान में खेलते वक बहुत तंग करा और जब हमने उससे कहा कि हमें भी बादल पर आने दो तो उसने मना कर दिया आंटी हमें नहीं लगता कि यह सही है कि वो सिर्फ अपनी भलाई के बारे में सोचे इस नोबिता का क्या करो मेरी तो कुछ समझ नहीं आता है नोबिता अब दो बारा से यह क्या हो गया डो रे मॉन नोबिता मेरी आवास आनी है अभी इसी वक नीचिला जाओ मॉम तो बहुत गुस्से में है नोबिता बयानक लग रही है मेरे खयाल से हमें घर चलना चाहिए हाँ घर चलते हैं लेकिन मुझे यहां आग बहुत मज़ा आया मुझे भी चुछाप घर चलो मुझे दर दो रहा है बिचारा नो बिता हेई डोरे मौन जियान और सुन्यो हेई डोरे मौन जाओ और जाकर एनिवेर डोर ले आओ अब हम भी उस बादल पर जाएंगे हाँ बिल्कुल सही क्या पर क्या तुम नहीं चाहते हो अच्छा ठीक है जियान याहू मज़ा गया वाउ कितनी बड़िया जगा है यहाँ पर एक पूल है और आराम करने की जगा भी है क्यों ना इसे हेविन्स प्लेग्राउंड बुलाएं और इसे अपने पास रख लेते हैं हाँ सुनो मैं कहती हूँ कपड़े सूख नहीं रहे जल्दी कुछ करो यह तो जाँ बताती हूँ यह सुर्ग में भी कितना शूर है क्यों बुलाएंड बुलाएंड़े